जिन गाडियों में 6 या 8 इंजेक्टर होते हैं उनमें double ECM कैसे इस्टोल किया जाता है और उनके जो wiring connection है वो कैसे होते हैं कौन सा वायर किस इंजेक्टर पर लगेगा उनके जो इंजेक्टर की चाल होती है वो किस तरह से होती है वो एक डाइग्राम की मदद से आपको समझाऊंगा मैं बहुत ही आसान तरीका है तो चलते हैं वीडियो शुरू करते हैं तो इसमें दो ECM लगते हैं यह हमारा main ECM है और यह secondary ECM होता है तो इस पूरी लूम को इसमें सिर्फ हमारे जो main इंजेक्टर की जो वाइरिंग है इसी को हम इसके connection दिखाएंगे अगर आपको बागी पूरी लूम के connection नहीं आते हैं तो आप हमारी पीछली वीडियो में जाके देख सकते हो तो यह हमारा main ECM की वाइरिंग है और यह जो हमारे secondary ECM उसकी वाइरिंग है इसमें तीन लूम होती है तो तीनों में आपको डाग्राम में समझा दू एक में तीन वाइर होते हैं इसमें तीन वाइर है तो यह जो रेड वाला वाइर है यह हमारे ignition की पे लगेगा और जो ब्लेक है वो ग्राउंड है अर्थिंग है और जो लाश्ट वाला बचा यह हमारे गेस सेलोनाइट वाल पे लगेगा प्लेस पे इसकी कानी हो गई घतम अब यह दो जो लूम बची है इसमें एक में ब्लेक धारी है जैसे इसमें ब्लेक धारी है और यह वाइड धारी है तो जो ब्लेक धारी वाला है वो इंजेक्टर तरब जाएगा जो वाइड धारी वाला है वो हमारे मेन ECM तरब आएगा इसमें लिखा हुआ है ब्लू ब्लेक इस्यू साइट और ब्लू वाइट लाइन यह हमारे मेन ECM की वाइडिंग है तो इस तरब आएगा इसमें नोट लिखा है वाइट लाइन वायर मोस्ट लूपिंग विट CNG ECM ब्लेक लाइन वायर यूज इन पेट्रल इंजेक्टर कटिंग तो यह पूरा डाइग्राम में आप इसमें देख के भी कर सकते हो जिससे आप इनजेक्टर डिवाइस लेते हो जो सेकंडरी ECM लेते हो उसके साथ में यह वाइरिंग डाइग्राम आता है तो इसकी मतद से भी आप वाइरिंग कर सकते हो कि तो इसमें गिए हमारी इंजेक्टर तरफ जाएगी इससे हम साइट में रखता है यह हमारे में एकिन की और हम एकिएम और फिर23 करना होता भाइड़ कुद को पूले इस नीकाल लेता है भोदी आसान है इसके जो कनेक्शन करना तो यह हमारा एक नंबर है इसमें जो वाइड लाइन है वो इस ब्लेक लाइन वाले वायर से जॉइंट हो जाएगा आपको दीख रहा होगा इसमें वाइड लाइन है थोड़ा किलियर करने की कोशिस करते हूं इसमें नहीं दीख रहा है लेकिन इसमें वाइड लाइन है और इसमें ब्लेक लाइन है तो जो वाइड लाइन है वो ब्लेक लाइन से जॉइंट होगा और जो प्लेन वाइर है प्लेन से प्लेन जॉइंट हो जाएगा अब आप इंजेक्तर कटिंग भी कर सकते हो या फिर इंजेक्टर की लूम आती है यॉट तो उसके साथ तिस में आप सेम कलर प्सक्री निवायर होते हैं जसमें ब्लेक लाइन और वाइट लाइन में इस जेक्टर की लूम में भी ब्लेक लाइन होती है कि ये तीनों आपस में जुआइन हो जाएंगे यह हो गया हमारा एक नमबर इंजिक्टर का कनेक्शन और जिसमें प्लेन है उसमें प्लेन से प्लेन वायर चोइंट हो जाएगा यह बन गए हमारे तीन वायर यह कॉम्बो हो गए है तो सेम कलर मिला के चारों इंजिक्टर की वायरिंग आपको करना है दो नमबर तीन नमबर सभी में इसी तरह से होगी अब यह हमारी जो ब्लेक लाइन ही यह जाएगी हमारी इंजिक्टर पर लेकिन इसमें आन्ट इंजिक्टर है तो इसमें जो एक नमबर इंजिक्टर और दो नमबर इंजिक्टर कुसा भायर कि संच तरफ जाएगा इसके बारे में आप लोगों को सम्झाऊंगा यह मैंने अलग से एक diagram बनागा है यह हमारा engine है यह belt side है और यह gearbox side है belt side से एक number होता है कुछ इस तरह से injector लगए होता है जब हम rail बाहर करते हैं तो अब यह हमारा एक number mini-fold है और यह एक number injector इस तरह से लगा हुआ और यह दो number injector है यह दो नमबर यहां पर दिया हुआ है चारो मेनी फोल्ड में इसी तरह से इंजेक्टर लगे होता है थोड़ा किलियर कर दूँ मैं आप तो सबसे पहले हमारे जो वाइरिंग कनेक्शन होगा वो मेन ECM जिसमें हमने कॉम्बो बनाया है तीन वाइर तो इसी का होगा अब यह जो कॉम्बो है हमने अलग से जो इंजेक्टर की लूम ली है तो इसमें दो लूम होती है यानि यह जो वाइर है यह हमारे एक नमबर इंजेक्टर में लगेगा एक नमबर सिलेंडर का फर्स्ट इंजेक्टर ठीक है अब जो दूसरा दूसरा जो वायर है दो नंबर में ECM का वो हमारे दो नंबर सिलेंडर के फर्स्ट इंजेक्टर याने तीसरे नंबर के जो इंजेक्टर है तीन नंबर में लगेगा सेम तीन नमबर का जो वायर है मेन ECM का वो हमारे पांच नमबर इंजेक्टर में लगेगा वोर लास्ट वाला जो मेन ECM का वायर बचता है चार नमबर में वो साथ नमबर में लगेगा तो यह हो गया हमारा main ECM की wiring main ECM आपको फिर से बता दू 1, 3, 5 और 7 यह main ECM के connection है अब बचता है secondary ECM तो secondary ECM में भी same color होते हैं 1, 2, 3, 4 तो इसमें secondary ECM में जो एक number है वो दो number से start होगा पहले cylinder का जो दूसरा injector है right side में पहले number की जो wiring है वो दो number में लगेगी दूसरे number की 4 में लगेगी तीसरे की 6 में लगेगी और चोंते की 8 में लगेगी बस इतना ही है simple तरीका है तो बस यही था आज के वीडियो में उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा फिर मिलता है किसी अगले वीडियो में आपको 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 आपक